Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हूँ। तो आज मैं आप लोगों के लिए फिर से एक अच्छी सी वीडियो लेके आई हूँ, बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। तो बने रहिएगा मेरे वीडियो के साथ, इसकी बिल्कुल भी मत कीजिएगा। मैं छोटे छोटे से नई नई टिप्स आप लोगों के लिए लेके आती रहूँगी। तो यहाँ पे अदरक है, अदरक से लेके मैं आप लोगों के लिए बहुत अच्छी सी टिप्स लेके आई हूँ। तो बने रहिएगा और देखिएगा ज़रूर से वीडियो को, और जब देखेंगे तभी पता चलेगा। और जो लोग हमारे चैनल पर नए होंगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और लाइक ज़रूर से कर देना दोस्तों। तो यहाँ पे हर तरीके का जो है कि किचन से रिलेटेड जो टिप्स है वो मैं लेके आती रहूँगी। तो देखिए यहाँ पे तवे पे नमक मैंने रखा हुआ है, तो ये चीज़ मैं आपको अभी आगे बताऊँगी। तो चलिए अभी हम अपने वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले मैंने ले लिया है अदरक। तो अदरक को हम यहाँ पे इस तरीके से कूट सकते हैं। अगर हमारे पास जो कूटने वाला है वो नहीं है तो ये उन लोगों के लिए वीडियो है जिनके पास सामान जो घर में अवेलेबल नहीं रहते हैं और बहुत ज़्यादा मतलब कि दिक्कत होती है हमें काम करने में। हम सोचते हैं कि ये क्या करें, कैसे करें, तो क्योंकि बहुत लोग ऐसे होते हैं जिनके पास चीज़ें नहीं होती है और बाकी सबके पास तो होती है, लेकिन कई लोग ऐसे होते हैं जिनके पास नहीं होता। इस तरीके से आप चकले और बेलन पे इस तरीके से अदरक अदरक जो है उसको कूट के अपने चाय में डाल सकते हो। देखिए इस तरीके से आप ज़रूर से कोई और आपका मतलब अदरक भी अच्छे से कूट जाएगा और कोई दिक्कत भी नहीं होगी। तो इस तरीके से आप अपने अदरक को कूट लीजिए और उसके बाद अपने चाय में डाल दीजिए। तो ये हो गया पहला टिप्स। तो देखिए इस तरीके से आप अपना चाय में डाल दीजिए। अगर आप चाहें तो कुछ भी कर सकते हैं, मतलब चकले पे आप अदरक पतला पतला सा काट के भी डाल सकते हैं और या फिर कूट के भी डाल सकते हैं। तो जैसे आपको अच्छा लगे आप उस तरीके से काट डाल सकते हो, कूट सकते हो, सॉरी। तो यहाँ पे देखिए चाय हमारी बन गई है। चाय को लेकर मैं आपको बता देती हूँ कि चाय हमेशा गर्म होती है और कितने लोगों के पास चायदानी नहीं, भगोने में चाय बनाते हैं और कितने लोग मतलब ऐसे जिसमें डंडी नहीं लगी होती हो तो उसमें चाय बनाते हैं। तो अगर इस तरीके से है तो पहले कपड़े से पकड़ लीजिए, उसके बाद आप किसी लोटे या बड़ा कटोरा हो या किसी बर्तन में आप पहले चाय को छान लीजिए, फिर उसके बाद आप कप में छानिए। क्योंकि अगर इस तरीके से तो इस तरीके से आप देखिए लोटे में छान लीजिए, उसके बाद आप कप में अपने जो है चाय निकाल लीजिए। देखिए इस तरीके से करने से आपका हाथ भी नहीं जलेगा, चाय भी नहीं गिरेगा और अच्छे से आप अपने गिलास या कप में छान सकते हो और आराम से अपना पी सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो इस तरीके से आप पहले इस तरीके से करिए, पहले लोटे में छान लीजिए, उसके बाद आप गिलास में पलटी कीजिए। कभी कभी मेहमान आते हैं और हम ऐसे भगोना पलटने लगते हैं या चायदानी पलटने लगते हैं तो चाय जो है साइडों साइडों में लग जाता है, गिर जाता है गिलास के ऊपर, जिससे हमें अच्छा नहीं लगता है कि हम बाहर लेके जाएं गेस्ट के पास और वो चाय गिलास में दिखे इधर उधर से, तो फिर वो अच्छा नहीं लगता है। अगर इस तरीके से अगर आप चाय छानेंगे तो परफेक्ट एकदम चाय आपका छन जाएगा और आपका कहीं से भी दिखाई नहीं देगा, ना कहीं लगने वाली बात है, ना कहीं गिर गुरा के कुछ ऐसा नहीं होगा। तो इस तरीके से आप करें। और उसके बाद ये देखिए तीसरी टिप्स है, आप जैसे रोटी बनाने जाते हैं आप जब, तो सबसे पहले क्या करना है आपको, कल मैंने बताया था आपको आटे से, तो आज देखिए ये नमक है। नमक आप लेके इस तरीके से यहाँ पे तवे पे रफ़ कीजिए। इस तरीके से रफ़ करने से जो मुरचा होता है, जो तवे में लोहे का है तो जो मुरचा होता है वो मुरचा जो है वो निकल जाएगा, तवा एकदम साफ़ हो जाएगा। तो इस तरीके से आप करेंगे तो तो इस तरीके से आपको रफ़ करना है। देखिए इस तरीके से जितना अच्छे से आप रफ़ करेंगे आपका जो जो लोहा ये है तवा है ये सही हो जाएगा और बिल्कुल भी मुरचा नहीं रहेगा, एकदम साफ़ हो जाएगा, जैसे चमकने लगेगा। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। और उसके बाद ये जो नमक है आप इसको निकाल लीजिए, उतार दीजिए। उसके बाद आप रोटी बनाइए। देखिए रोटी कितनी बढ़िया बनेगी कि कुछ कहने वाली बात नहीं। तो चलिए मैं आपको रोटी भी बना के दिखा देती हूँ कितनी फ्रेश और कितनी अच्छी और एकदम सफ़ेद रोटी बनेगी, एकदम साफ़ सुथरी। तो तो चलिए मैं आपको रोटी भी बना के दिखा देती हूँ। तो देखिए यहाँ पे मैंने रोटी पलट दी है और कितनी साफ़ दिख रही है आप देख ही सकते हैं। तो इस तरीके से आप रोटी भी बना सकते हैं और आपका जो रोटी है वो बहुत ही अच्छी बनेगी। तो इस तरीके से आप ज़रूर से ट्राई कीजिए, आपका तवा भी साफ़ होगा और रोटी भी अच्छी बनेगी। देखिए ये कितनी अच्छी रोटी बनी हुई है। तो इस तरीके से आप ज़रूर से ट्राई कीजिए और ज़रूर से बनाइए, काफ़ी ज़्यादा। और ये आटा घर का है फिर भी देखिए कितनी बढ़िया रोटी बनी है। इस तरीके से आप ट्राई कीजिए। और उसके बाद सबसे अच्छा जो मैंने ये ट्रिक है, ये देखिए ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। तो घर में जो नॉर्मली जो झाड़ू होता है, तो हमारा जो झाड़ू होता है देखिए कैसे कैसे निकला हुआ आप देख ही सकते हो। तो कहीं इधर से निकल गया है, कहीं उधर से निकल गया है। और ये वो वाला झाड़ू है जो दूसरा झाड़ू होता है, पलवत का बोलते हैं हम लोग इसको, तो वो वाला झाड़ू है। इस तरीके से आप पहले चूड़ी लीजिए और इसमें डाल दीजिए। देखिए इस साइड से आपको डालना है। तो इस तरीके से आप करेंगे तो ये जो इधर का किनारे किनारे का रहेगा ये जो सही, ये मतलब कि सही रहेगा। और झाड़ू को भी मैचिंग की चूड़ी पहनाइए, ऐसा नहीं मतलब कि कोई भी उठा के पहना दीजिए। तो देखिए कितना नहीं मैचिंग का नहीं लग रहा है जैसे हाथों में पहना देते हैं उस तरीके से। तो देखिए यहाँ पे इस तरीके से चूड़ी को डाल लेना है। तो इस तरीके से अगर आप कर देंगे तो पहना ही देंगे तो समझ लो ये चीज़ जो रहेगा, जो निकलने वाला रहता है इधर उधर से, वो सही रहेगा। देखिए इस तरीके से आपको कर देना है और ये पूरा एकदम तो देखिए ये आपका जो झाड़ू है ये इस तरीके से अगर आप रखेंगे तो ये झाड़ू जो है आपका ख़राब नहीं होगा और ये इधर उधर से साइडों से निकलेगा नहीं टूट के। तो इस तरीके से आप करके रख दीजिए, तो आपका ये जो झाड़ू रहेगा सेफ्टी से एक जगह पड़ा भी रहेगा और ख़राब भी नहीं होगा। तो इस तरीके से आप ये भी तो इस तरीके से कीजिए, आपका जो है कि बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो चलिए आज की हमारी ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताना और अच्छी लगी।